Hey guys, welcome to my channel, Prince Kumar आज हम लोग जारखंड के कुछ different different data's देखेंगे जो की exam point of view से काफी important होने वाले हैं इनसे question लगबग हर बार ही बनते हैं और बनते ही रहेंगे तो कुछ data को जल्दी जल्दी revised में देख लेते हैं तो population के context में इंडिया में जो जारखंड state है वो 14th rank पे आता है मतलब कि अगर सबसे ज़्यादा population जिस जैसे UP में है तो उसके बाद फिर उस तरह से 14 नंबर पे हमारा जारखंड आता है यहाँ पर male population है 51.32% तो यह exact data आप याद अगर नहीं रख पाओ तो लगबग रखो कि male population वो ज़्यादा है as comparison to female population और यह 51 के context में है और यह female population about 48% के है बट आप कभी-कभी अगर definite way में पूझ दिया गया तो यह 51.32 भी पूझ दिया जा सकता है बट यह vary करते रहता है तो 51.32 आप याद रख लेजे और female का 48.68 उसके बाद SC का जो population है वो 12% है पूरे overall population में SC हमारा 12% आता है और ST, Cedule Tribe, SC Cedule Cast और ST जो की 26% आते हैं और population density जो है वो हमारा 414 है एक unit area में कितने एक unit area volume में आपका कितना population कितना लोग रह रहे हैं उनका calculation generally population density कहलाता है तो यह 414 चार सो 14 लोग लगबग रहते हैं एक unit area में और इसका सबसे populated district राची है और second most populated district धनबाद है उसके बाद हम लोग sex ratio को देखते हैं sex ratio यहां का 948 है जो की कम है that means की per thousand male 948 females है ruler में ये 961 है urban में ये 910 है हलाकि देखा जाए तो urban से ruler काफी बढ़िया है but in the context thousand में देखा जाए तो ये भी सही नहीं है और child का जो sex ratio है वो 948 है तो as comparison ये threatening है थोड़ा तो इसे बढ़ना पड़ेगा आगे बढ़ते हैं literacy rate तो literacy rate में mainly आपको राची और पाकुड का ही नाम याद रखना होगा और male female वगेरा में highest में राची है और lowest में पाकुड है राची में about 77 to 80 के लमसम में और पाकुड में around 60 के लमसम में ये literacy rate है तो most male में भी और most female में भी अगर देखा जाए तो राची है और less male और less female में भी पाकुड है आगे बढ़ते हैं tribes population को देखते हैं यहाँ से question ज़्यादा बनता है tribes population में तो most SC जो है district most SC वाला district as comparison to population wise हम लोग population और percentage wise दोनों देखेंगे तो population wise में mainly देखा जाए तो palamu है SC में और फिर ST में देखा जाए तो राची है और फिर less में देखा जाए कम तो लोहरडग्गा है और less ST में देखा जाए तो कोड अर्मा है तो most sc में आप पलामू, less sc में लोहरदग्गा, most st में राची, less st में कोडर्मा और फिर percentage wise को देखते हैं तो percentage wise में changing है बट एक जो data है less st का वो कोडर्मा कोडर्मा दोनों में है तो यह आप याद रख सकते हो कोडर्मा और most sc जो है वो चत्रा में है as comparison to percentage wise और most st जो है वो खुटी का है और फिर less sc जो है वो पाकुड का और less st है वो आपका कोडर्मा का है तो सबसे ज़्यादा sc चत्रा में, percentage wise में और सबसे कम पाकुड में फिर st में खुटी और less st में आपका कोडर्मा तो आज के लिए बस इतना ही ये डाटा exam perspective से काफ़े important हो सकते हैं मेरे चैनल को support करें और और लोगों को भी share और subscribe करवाएं हमारे चैनल को धन्यवाद दोस्तों कर दोस्तों है